आज मैं आपके साथ चावल और आलू के नास्ते की रेस्पिस एर करूंगी और यह बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नास्ता है इसको हम फटा फटा बना कर तयार कर लेंगे तो चलिए अब इसको हम बनाना सुरू करते हैं सबसे पहले कर लेंगे आ मैंने यहां मैं मधम एक टमार्ट इक प्यार्जाश ले लिया है कुछारी मेच और एक सिम्ला मेच ले लिया है आप चाहरत इसमें और भी सब्सक्य मेर्ण कि कर सकते हूं तो पहले मैं इन सभी सबजियों को काट लोगी तो हम प्याज को काट लेंगे बारिक बारिक देखें सारी सबजे को हमने काट लिया है है अब मैंने यहां चार आलू ले लिए है और इनको मैंने अब इनको हम झाल लेंगे पहले यह देखिए आलू भी हमने चीम लिए अब मैंने चारी निधे हम दो थिन गहंटे पहले विवालित्व को बीख से वाहाни है नि िकाल लूँ है झाल somebody सब्सक्ते है किसिदे बीख सर्क रखेतो दोड़ी तरने सब्सक्राइब निधे जाहिए है निधे लगे साशान।oric बीखो लेकाओ दीधा ने फने पानि निकाल लेकाल एक नाला जो लों को ब रखे पाने माथ चे अर्ब जाइगे साथ आठ में लसन की गलियम में काट कर जाए रखे नालार जाए कि अब मैं इसमें पानी डाल है ये देखे फिर इसका हम एक बार conex बना लें इन अपहर की अब तो मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है अब यहां मैंने एक बतन ले लिया है और जो यह पेस्ट हमने बनाया था यह इसके अंदर हम निकाल लेंगे पेस्ट के अंदर निकाल लिया है तो यह देखिए हमारा पेस्ट यह देखिए मैं आपको चम्मस से दिखा रहे हूं यह देखिए ऐसे इतना हमारा गाड़ा पेस्ट होना चाहिए ज्यादा गाड़ा भी नहीं होना चाहिए तो इतना गाड़ा यह पेस्ट होना चाहिए अब बारी कटी हुई प्याज, बारी कटी हुई सिमला मिल्च, गाजर, बारी कटी हुई हरी मिल्च, और बारी कटी हुई टमाटर, इसके अंदर हम डाल देंगे और इसमेगे हम ऑड़्े पीम, आप चम्मट से बीकम, इसमें हम जीरा भी मिल्या डाल देंगे ऑजेज मकरे प्रटे कंति हुईसदा Però Shinfega, तो थोड़ास बीकमच, कला नमक बाय देंगे अब सारी चीजों को हम करदेंगे मिक्स कर्देंगे और देखिए हमारे बैर जड़ा गॉर्ड़ा नहीं है यह देखिए। अब इसमें मैं मैं थोड़ा सा हरा धनिया डाल दूँगी बारिक कटा हुआ और इसको भी इसके अंदर अच्छे से हम मिक्स कर देंगे इसमे मैं हाब चमण से तोड़ा कम बेकिंग सोडा डाल दूँगे दिया दुखि दिया दें के दिया दूखे तो दिया है पाराई गिंस तक पूज़ करेंगे अब देखिये बेकिंग सोले को इसके ऑंदर मैं अच्छे से मेक्स कर दिया अब मैंने तवे को गयास पढ़क दया तो करम कर लिया, अब इसमें में दो चमाज तेल का इस्तमाल करेंगे, ज्यादा तेल का इस्तमाल नहीं करेंगे तो ये देखिए ओपर तो इसमें बैटर को इसमें से ओपर हम डाल देंगे तो ओपर हम प्हेला देगे मैं नों भी difficult इसके उपर मैंने प्हेला दिया और श्चाहमादी है तो duty यह देखिया को 1500 प्लैट मैं एक लाक्ती मिसी कि मुद्वे न सुना समय बने लोकी तोSabato इसको झालर आपकर हम टेक्षण जी वयर्दा नहीं पड़ाँ नुट विर का हम प्लेंट कर दोसी तरफ से वह तोसी तरफ का लेंगी अब इसको हलका हलका दबा कर दूसरी तरफ से भी पका लेंगे अब इसको हम डखेंगे नहीं ऐसे ही थोड़ा सा पका लेंगे क्योंकि अब इसको हम उतार लेंगे अब देखिए एक हमने बना लियाए एस सारे बना कर तयार करेंगे थोड़ा साइस के ऊपर हम बैठर डालेंगे तेल ढ़लेंगे इसको हम अ क्वेल्याद हैं पिर इसको दूसीर दर्फ से भी ऐसे पकालेंगे तो अब आसे ही हम सब को पका लेंगे विए देखिए हमारी सारे बनकर आप की तैयार हो गए हैं उसको भी हम उतार लेंगे और लाइक भी कीजिए और शेर भी कीजिए तो ये देखे हमारी रस्पी बनकर तयार हो गई और ये बहुती टेस्टी रस्पी बनती है और ये बहुती हेल्दी है तो आप इसको सुदे के नास्ते में बना कर खा सकते हो बहुती तेस्टी लगती है तो जरूर एक बार इसको बना कर देखना । आपको भी पसंद आएगी और इसको बनाने के सिनाअगर आपको यह वीडियो अच्छे लगी तो चैनल को सेग सीब किजिए यह मैंने